हम अपनी बच्ची के लिए लड़ते और फिर भी वो नहीं मानते तब उसे तलाक दिलवा देते। सुनीता जी जवाब देती है। अशोक जी व्यंग्य से हंसते हुए कहते हैं, क्यों? डॉट। तब आपको बुरा नहीं लगता क्योंकि तब आपसे गलती हुई, आपने धोखा खाया। डॉट डॉट डॉट। इसलिए उसको सही करने के लिए आप लड़ती या तलाक दिलवा देती, मगर अपनी बच्ची और उसके होने वाले बच्चे को रखती, क्योंकि यहाँ तो आपकी इज्जत आपके बच्चे की वजह से नहीं खराब हुई, तो दोष उसे नहीं दे सकती थी और अपनी गलती ठीक करने के लिए आप उसे पूरे प्यार के साथ रख ही रही होती है ना। समाज की बातों का भी आप खुद जवाब देती क्योंकि आप अपनी गलती का ठीकरा अपने बच्चे पर ये डालते हुए तो नहीं दे सकती थी कि नाक कटवा दी या इज्जत नीलाम कर दिया। कमाल है ना सुनीता जी, हमारा समाज और हम माता पिता का दोहरा चरित्र। विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह। सब हमसे गलती हो तो हम उसे स्वीकार नहीं करते और हम माँ बाप डॉट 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 अपनी गलती को इस अहंकार से नहीं मानते हैं कि बच्चों का तो कर्ज है हम पर क्योंकि हमने उन्हें जन्म दिया, जिसकी कीमत वो मरने के बाद भी नहीं चुका सकते। Dot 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 dot. इसलिए अगर हमसे कोई गलती हो जाए, चाहे उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला शादी ही क्यों ना, डॉट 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 डॉट, हमसे सवाल पूछने और हमारी ऊपर उंगली दिखाने का अधिकार बच्चों को नहीं होना चाहिए। आपको तो पता है ना कि आजकल शादी कितनी तेजी से होती और टूटती है। उन सब में कसूर किसका होता है? और जब बच्चे गलती करे, खासतौर पर बेटियां, तो पूरे खानदान, भाई बहन, समाज सबका ठीकरा उसके सर पर फोड़ दो। उसे इतने ताने दो कि वो उस ताने से खुद मर जाए या उसे मार दो कि इज्जत बच जाए। क्यों? मैं पूछ रहा हूँ आपसे, क्यों हुई उससे गलती? प्यार किया उसने, लेकिन वो इंसान नहीं परख पाई। इसका मतलब क्या उसे मार दे? क्यों मार तो उस लड़के को देना चाहिए और धिक्कार उसके माता पिता को होना चाहिए कि उन्होंने ऐसी औलाद को पैदा किया। हम क्यों मारे अपनी बेटी को? नहीं, मैं वो पिता नहीं हूँ सुनीता जी, जो इज्जत और समाज के नाम पर अपनी बच्ची को दाव पर लगा दूं। तभी सुनीता जी कहती है कि क्या करेंगे बिन बाप के बच्चे का और बिन ब्याही माँ का, उसका भी हल निकाल लेगा इसका ये बाप। आप बस ये मान लीजिए कि बेटी ने शादी की और उसका पति मर गया। अच्छा, और लोगों को क्या बताएंगे कि कब की आपने शादी अपनी बेटी की? लोगों का क्या है सुनीता जी, बोल देंगे कि बेटी ने पहले ही किसी से शादी कर लिए थी।
लेकिन अब कोई बात नहीं होगी, सब जैसे हालात होंगे हम देख लेंगे। फिर नित्या को उठाकर कहते हैं, फैसला तुझ पर है कि तू क्या चाहती है, इस बच्चे को जन्म देना चाहती है या नहीं। तेरे हर फैसले में तेरा पिता तेरे साथ है। नित्या उनसे लिपट कर रोने लगती है। ना बच्चे, रोना नहीं, एक गलती तो भगवान भी माफ कर देते हैं, और मैं तो तेरा बाप हूँ। माँ बाप तो अपने अपने बच्चे की हर गलती माफ कर देते हैं, फिर मैं अपनी बच्ची की एक गलती नहीं माफ कर सकता। और तू फिक्र क्यों करती है, तेरे पापा रहेंगे तेरे साथ। अब बता तू क्या चाहती है? पापा मैं चाहती हूँ कि इस बच्चे को रखूं, मैं अपनी जिंदगी अब इस बच्चे के साथ बिताना चाहती हूँ। उस पर सुनीता और बबीता जी एक साथ कहती है कि ये नहीं होगा, तुझे ये बच्चा हटाना होगा। को आंखें दिखाते हैं। फिर अजय जी अशोक जी के पास आकर कहते हैं, डॉट डॉट डॉट, ये हमारी बच्ची को देखने दीजिए और वो इतनी काबिल है कि अपने और अपने बच्चे की देखभाल कर सके। और अभी तो भैया ने कहा ना कि अगर हम कहीं शादी करवाते तो ऐसे कुछ हो जाता तब क्या करते। वैसे भी भाभी दुनिया बहुत आगे आ चुकी है, अब तो बच्चे के नाम के पीछे पिता के नाम की जरूरत नहीं होती, माँ का नाम भी काफी है। और कब तक हम बेटियों को ही इज्जत के नाम पर बलि चढ़ाएंगे भाभी। पहले के समय में पाँच साल की बच्ची की शादी पचास साल के बूढ़े से कर दी जाती थी, तब तो किसी को उन बेटियों का ख्याल नहीं आता था, सब बच्चे खेलने की उम्र में होते थे। तब ना जाने कितनी बच्चियां विधवा हो जाया करती थी और पूरा जीवन उनका कितने नर्क में बीतता था। ये तो बताने की जरूरत नहीं है भाभी, दुनिया क्या करती है, समाज क्या करता है, ये कभी अपने सोच को बदलेंगे भी या नहीं, ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन इतना जरूर जानता हूँ कि डॉट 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 हमारी बेटी ने प्यार करके गलती नहीं की, बस उसे ये नहीं समझ आया कि अपनी मर्यादा जिसके हाथों में दे रही है वो उस भरोसे के लायक है भी या नहीं, और अपनी मर्यादा उसे बिना शादी से पहले तोड़नी नहीं चाहिए थी, लेकिन उससे हो गई गलती। डॉट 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 और जिंदगी में इंसान एक ही बार धोखा खाता है भाभी, इंसान को परखने में, बार बार नहीं। और हमारी बच्ची भी उसी धोखे का शिकार हुई, इसमें इसकी क्या गलती। हादसा तो कभी भी किसी के साथ हो सकता है, हम भी यही मान लेंगे कि एक हादसा हो गया, लेकिन उसको ठीक करने के लिए इस पर दबाव नहीं डालेंगे कि तुम बच्चे को हटा दो, हम तुम्हारी शादी कहीं और करवा देंगे। ये रास्ता हम तभी चुनेंगे जब नित्या ऐसे चाहेगी, नहीं तो हम ये नहीं कहेंगे कि अब हम जो कहे वो तुम मानो। हम तो इसे यही कहेंगे कि अब जिंदगी में किसी पर भरोसा आंख बंद करके मत करना। और अगर दुनिया ने हर रिश्ते की मर्यादा अगर खींची है तो उसके भी वाजिब वजह होती है।
इसलिए कभी भी किसी भी परिस्थिति में हमें अपनी मर्यादा नहीं लांघनी चाहिए, नहीं तो नतीजा बहुत बुरा होता है। रामायण से सीख लो, सीता जी ने लक्ष्मण की खींची मर्यादा नहीं लांघी होती तो उनका हरण नहीं होता। इसलिए बच्चे जो गलती हो गई उसे हम ठीक तो नहीं कर सकते, लेकिन इसके लिए तेरा साथ तो नहीं छोड़ सकते। फिर नित्या के माथे पर हाथ रख देते हैं। मैं तो उसके पापा और चाचा की सोच और बातें सुनकर दंग रह गई। काश नित्या के पापा के तरह हर बेटियों के पापा होते। सभी अंकल के बात पर सहमत हुए और आंटी भी नित्या को गले लगा ली। फिर अंकल ने कहा, रात हो गई, तुम दोनों आराम कर लो, कल बात करते हैं। हम दोनों नित्या के कमरे आए। थकान की वजह से मुझे जल्दी नींद आ गई। आप सभी की ढेर सारे प्यार और समीक्षा का इंतजार करूंगी। क्या लगता है आपको कैसे रहेगा रुद्राक्ष और नित्या का सफर? नित्या कभी रुद्राक्ष से प्यार कर पाएगी या रुद्राक्ष खुद ही करेगा अपनी जिद्दी मोहब्बत का सफर पूरा? जानने के लिए पढ़ते रहिएगा। जिद्दी मोहब्बत। नित्या का जाना। अशोक जी उन दोनों को आंखें दिखाते हैं। फिर Ajay ji dot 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 Ashok ji के पास आकर कहते हैं, ये हमारी बच्ची को देखने दीजिए और वो इतनी काबिल है कि अपने और अपने बच्चे की देखभाल कर सके। और अभी तो भैया ने कहा ना कि अगर हम कहीं शादी करवाते तो ऐसे कुछ हो जाता तब क्या करते। वैसे भी भाभी दुनिया बहुत आगे आ चुकी है, अब तो बच्चे के नाम के पीछे पिता के नाम की जरूरत नहीं होती, माँ का नाम भी काफी है। और कब तक हम बेटियों को ही इज्जत के नाम पर बलि चढ़ाएंगे भाभी। पहले के समय में पाँच साल की बच्ची की शादी पचास साल के बूढ़े से कर दी जाती थी। तब तो किसी को उन बेटियों का ख्याल नहीं आता था, सब बच्चे खेलने की उम्र में होते थे। तब ना जाने कितनी बच्चियां विधवा हो जाया करती थी और पूरा जीवन उनका कितने नर्क में बीतता था। ये तो बताने की जरूरत नहीं है भाभी। दुनिया क्या करती है, समाज क्या करता है, ये कभी अपने सोच को बदलेंगे भी या नहीं, ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन इतना जरूर जानता हूँ कि डॉट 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 हमारी बेटी ने प्यार करके गलती नहीं की, बस उसे ये नहीं समझ आया कि अपनी मर्यादा जिसके हाथों में दे रही है वो उस भरोसे के लायक है भी या नहीं। और अपनी मर्यादा उसे बिना शादी से पहले तोड़नी नहीं चाहिए थी, लेकिन उससे हो गई गलती। डॉट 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 और जिंदगी में इंसान एक ही बार धोखा खाता है भाभी, इंसान को परखने में, बार बार नहीं। और हमारी बच्ची भी उसी धोखे का शिकार हुई, इसमें इसकी क्या गलती। हादसा तो कभी भी किसी के साथ हो सकता है, हम भी यही मान लेंगे कि एक हादसा हो गया, लेकिन उसको ठीक करने के लिए इस पर दबाव नहीं डालेंगे कि तुम बच्चे को हटा दो, हम तुम्हारी शादी कहीं और करवा देंगे।
ये रास्ता हम तभी चुनेंगे जब नित्या ऐसे चाहेगी। नहीं तो हम ये नहीं कहेंगे कि अब हम जो कहे वो तुम मानो। हम तो इसे यही कहेंगे कि अब ज़िंदगी में किसी पर भरोसा आँख बंद करके मत करना। और अगर दुनिया ने हर रिश्ते की मर्यादा अगर खींची है तो उसके भी वाजिब वजह होती है। इसलिए कभी भी किसी भी परिस्थिति में हमें अपनी मर्यादा नहीं लांघनी चाहिए। नहीं तो नतीजा बहुत बुरा होता है। रामायण से सीख लो, सीता जी ने लक्ष्मण की खींची मर्यादा नहीं लांघी होती तो उनका हरण नहीं होता। इसलिए बच्चे जो गलती हो गई, उसे हम ठीक तो नहीं कर सकते लेकिन इसके लिए तेरा साथ तो नहीं छोड़ सकते। फिर नित्या के माथे पर हाथ रख देते हैं। मैं तो उसके पापा और चाचा की सोच और बातें सुनकर दंग रह गई। काश नित्या के पापा के तरह हर बेटियों के पापा होते। सभी अंकल के बात पर सहमत हुए और आंटी भी नित्या को गले लगा ली। फिर अंकल ने कहा, रात हो गई तुम दोनों आराम कर लो। अंकल ने कहा, रात हो गई तुम दोनों आराम कर लो, कल बात करते हैं। हम दोनों नित्या के कमरे आए। थकान की वजह से मुझे जल्दी नींद आ गई। अब आगे, नित्या जब कमरे में आई तो बहुत उदास थी। मैंने उसके कंधे पर हाथ रखा तो जैसे वो किसी सोच से बाहर आई हूँ। क्या सोच रही है नित्या? अब तो सब ठीक हो गया ना। अंकल, आंटी पूरा परिवार तेरे साथ है, फिर क्या सोच रही हूँ? तू खुश नहीं है। नहीं अनाया, मैं खुश हूँ कि मुझे ऐसे परिवार, ऐसे माता पिता मिले। Dot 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 dot. किस्मत वालों को ऐसा परिवार मिलता है, जो बेटी से हुई इतनी बड़ी गलती नहीं गुनाह को भी दिल से स्वीकार करते हैं। लेकिन मुझे खुद पर शर्म आती है कि मैं कैसी बेटी निकली। प्यार किया मैंने, उसमें मुझे धोखा मिला। ये तो ठीक है, लेकिन उस मोहब्बत में अंधी होकर। डॉट डॉट डॉट, अपनी मर्यादा भूल गई। ये गुनाह किया मैंने। यही गलती मेरी जैसी बहुत सारी लड़की करती है। प्यार के नाम पर, लेकिन हर किसी को मेरे जैसा परिवार नसीब नहीं होता है अनाया। मेरी तरह हर लड़की ये गुनाह करने के बाद खुद को कोशती होगी कि काश अपनी मर्यादा नहीं तोड़ी होती। लेकिन हम लड़कियों को ये समझ पहले क्यों नहीं आता? क्यों हम बेवकूफ़ बन जाते हैं? मोहब्बत के नाम पर हमें ही शर्मिंदा क्यों होना होता है? इन लड़कों को कोई क्यों नहीं समझता कि लड़कियों के दिल से खेलते हुए उसके नहीं समझता कि लड़कियों के दिल से खेलते हुए उसके शरीर से तो ना खेले। कम से कम टूटा हुआ दिल लेकर वो खुद को संभाल भी लेती है। लेकिन लूटी हुई इज़्ज़त लेकर तो वो मर जाती है। अनाया उसके कंधे पर हाथ रखती हुई, कुछ चीज़ों पर हमारा बस नहीं होता है, बस हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि काश ज़िंदगी में लोग मोहब्बत को समझे। मोहब्बत रूहानी हो, ना कि जिस्मानी, और जो हो गया उस पर अफसोस करते रहने से अच्छा है कि बीती हुई गलतियों से सबक ले और आगे बढ़े। नित्या हमम कहती हुई रूम से कुछ ज़रूरी चीज़ें इकट्ठा करती है और अपने परिवार की तस्वीर लेती हुई सभी चीज़ों को पैक करती है। एक चिट्ठी लिखकर टेबल पर रख देती है। पापा, माँ, चाचू, चाची, आप सबने मुझे बहुत प्यार दिया। पापा ने आज वो दिया जो दुनिया में हर बेटी को चाहिए होती है, अपने पिता है। मैं भगवान से प्रार्थना करूँगी कि हर जन्म में मुझे आप ही पिता के रूप में मिले, यही परिवार मिले, लेकिन मेरी जैसी बेटी किसी को ना मिले। पापा, इस जन्म में तो मैं एक अच्छी बेटी साबित नहीं हो पाई, लेकिन अगले जन्म में आपकी अच्छी बेटी बनूँगी। मेरी बेवकूफ़ी के कारण आज मेरे पिता ने अपने सारे सिद्धांत को छोड़कर मुझे मेरी नादानियों के साथ स्वीकार किया। धन्य है वो बेटी जिसके पिता ने उसे इतनी बुरे कर्मों के बाद भी अपनाया। पापा, मुझे माफ कर दीजिए। आपने अपनी बेटी को इस काबिल बनाया है कि वो अपना भरण पोषण कर सके। मैं अपने परिवार की इज्जत को खराब नहीं कर सकती, इसलिए यहाँ से बहुत दूर जा रही हूँ। लेकिन इस बार कोई गलती नहीं करूँगी, वादा करती हूँ। जहाँ भी रहूँगी आपको बताती रहूँगी कि मैं ठीक हूँ। अगर सब कुछ ईश्वर ने ठीक रखा तो फिर आऊंगी, नहीं तो जहाँ भी रहूँगी ठीक रहूँगी आप सबके आशीर्वाद के साथ। आप सब मेरी चिंता मत करना। आप सबकी बेवकूफ बेटी नित्या। मैं आप सभी से बहुत प्यार करती हूँ। हो सके तो मुझे माफ कर देना। रुद्राक्ष अपनी आंखों में नमी लिए उसकी बातें सुन रहा होता है। अनाया कहती है, उसके बाद हम दोनों बंगलौर आ गए। नित्या ने भी वहीं से जॉब की और आगे बस निताक्ष, मैं और नित्या। वो साल में तीन बार अपनी परिवार को एक मेल करती है, जिसमें उसकी फोटो और निताक्ष की होती है। वो सबको ये बताती है कि वो ठीक है, लेकिन कहाँ है ये नहीं बताती। अगर मुझे रूहान से तुम्हारे बारे में मालूम नहीं होता तो मैं कभी तुम्हें कुछ नहीं बताती, लेकिन अब तुम दोनों के बारे में सोचकर यही कह सकती हूँ कि किस्मत से हम नहीं लड़ सकते। नित्या बहुत जिद्दी है और मालूम नहीं वो तुम्हें कभी अपना पाएगी भी या नहीं। ऊपर से तुमने कहा कि तुम उसे अपना सच नहीं बताओगे। रुद्राक्ष अनाया से कहता है, अगर अपना सच बता दिया तो भावना में बहकर मेरे साथ आ जाएगी, लेकिन मुझे वो नित्या नहीं मिलेगी जो मुझे प्यार करती थी। इसलिए अगर वो जिद्दी है तो मैं भी जिद्दी हूँ। फिर से उसे अपनी मोहब्बत के रंग में रंग दूंगा, तब उसे खुद ले जाऊंगा उसके परिवार के पास और अपनी की हुई गलती पर माफी भी मांगूंगा। अनाया और रूहान एक साथ कहते हैं, ऑल the best. Rudraksh Nitya के कमरे में जाता है, जो बाहर आई ही नहीं थी। वो अपने कमरे में खिड़की के पास खड़ी रहती है। पीछे से रुद्राक्ष आवाज देते हुए कहता है, नित्या। नित्या बिना उसी तरफ मुड़े बिना ही कहती है, अनाया ने सब कुछ बता दिया होगा तुम्हें। अब तो समझ चुके होंगे कि मैं इस जन्म क्या किसी जन्म में तुम्हें माफ नहीं करूंगी।
फिर भी तुम्हें जिद करनी है तो कर सकते हो, और इस तैयार रहो दर्द सहने के लिए। रुद्राक्ष हल्का हंसते हुए कहता है, दर्द तो तुम्हारा रुद्राक्ष अपनी किस्मत में लिखवा कर आया है। नीत तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हारे किसी भी दिए हुए दर्द से, मेरी मोहब्बत फिर भी तुम ही रहोगी। फिर उसके पास आकर उसे अपनी तरफ घुमाते हुए कहता है, देखो मेरी आंखों में। नित्या उसकी तरफ देखती है, क्या नजर आया तुम्हें? नित्या उसकी तरफ देखते हुए कहती है, धोखा। रुद्राक्ष मुस्कुराकर उसके माथे को चूम लेता है और उसे सीने से लगा लेता है। नीता उससे छूटने की कोशिश करती हुई कहती है, छोड़ो मिस्टर ओबोराया। लेकिन वो कहाँ रुद्राक्ष के बाहों से खुद को निकाल पाती, कहाँ रुद्राक्ष गठीला बदन का मालिक, कहाँ नित्या उसके आगे एक छोटी से बिल्ली। आगे कुछ कहती कि उससे पहले निताक्ष की आवाज आती है, मॉम, डेडा। रुद्राक्ष नित्या को यूं ही अपनी बाहों में लिए हो निताक्ष की तरफ अपनी एक बाहें फैला देता है और निताक्ष को अपनी एक तरफ सीने से लगा लेता है। इस समय वो अपने बेहतरीन पल जी रहा होता है, अपनी मोहब्बत और अपने बच्चे को बाहों में लेकर। नित्या के लिए भी ये पल चाहे कुछ समय के लिए ही सही जी लेना चाहती है, इसलिए वो भी इसी तरह रुद्राक्ष के बाहों में खुद को छोड़ी रखी हुई थी। दोनों ये सुकून और खुशी के पल बिना कुछ बोले महसूस कर रहे होते हैं। उन दोनों का ये पल रूहान, युवान और अनाया के मोबाइल में क्लिक हो जाता है और वो फिर उन्हें ऐसे छोड़ बाहर चले आते हैं। फिर निताक्ष उसके कंधे पर सर रखे हुए कहता है, डैडा अब आप हमारे साथ रहोगे ना? अब हम रोज साथ में खेलेंगे, घूमने जाएंगे है ना? आप हमारे साथ सोएंगे ना? रुद्राक्ष अपनी आंखों में नमी लिए उसकी बातें सुन रहा होता है। अनाया कहती है, उसके बाद हम दोनों बंगलौर आ गए। नित्या ने भी वहीं से जॉब की और आगे बस निताक्ष, मैं और नित्या। वो साल में तीन बार अपनी परिवार को एक मेल करती है, जिसमें उसकी फोटो और निताक्ष की होती है। वो सबको ये बताती है कि वो ठीक है, लेकिन कहाँ है ये नहीं बताती। अगर मुझे रूहान से तुम्हारे बारे में मालूम नहीं होता तो मैं कभी तुम्हें कुछ नहीं बताती, लेकिन अब तुम दोनों के बारे में सोचकर यही कह सकती हूँ कि किस्मत से हम नहीं लड़ सकते। नित्या बहुत जिद्दी है और मालूम नहीं वो तुम्हें कभी अपना पाएगी भी या नहीं। ऊपर से तुमने कहा कि तुम उसे अपना सच नहीं बताओगे। रुद्राक्ष अनाया से कहता है, अगर अपना सच बता दिया तो भावना में बहकर मेरे साथ आ जाएगी, लेकिन मुझे वो नित्या नहीं मिलेगी।
जो मुझे प्यार करती थी। इसलिए अगर वो जिद्दी है तो मैं भी जिद्दी हूँ। फिर से उसे अपनी मोहब्बत के रंग में रंग दूँगा। तब उसे खुद ले जाऊँगा उसके परिवार के पास, और अपनी की हुई गलती पर माफ़ी भी मांगूँगा। अनाया और रूहान एक साथ कहते हैं, ऑल the best. Rudraksh Nitya के कमरे में जाता है, जो बाहर आई ही नहीं थी। वो अपने कमरे में खिड़की के पास खड़ी रहती है। पीछे से रुद्राक्ष आवाज़ देते हुए कहता है, नित्या। नित्या बिना उसी तरफ़ मुड़े बिना ही कहती है, अनाया ने सब कुछ बता दिया होगा तुम्हें। अब तो समझ चुके होंगे कि मैं इस जन्म क्या किसी जन्म में तुम्हें माफ़ नहीं करूँगी। फिर भी तुम्हें जिद करनी है तो कर सकते हो, और इस तैयार रहो दर्द सहने के लिए। रुद्राक्ष हल्का हँसते हुए कहता है, दर्द तो तुम्हारा रुद्राक्ष अपनी किस्मत में लिखवा कर आया है। डॉट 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 नीत तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम्हारे किसी भी दिए हुए दर्द से। मेरी मोहब्बत फिर भी तुम ही रहोगी। फिर उसके पास आकर उसे अपनी तरफ़ घुमाते हुए कहता है, dot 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 dot, देखो मेरी आँखों में। नित्या उसकी तरफ़ देखती है। डॉट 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 डॉट, क्या नज़र आया तुम्हें? नित्या उसकी तरफ़ देखते हुए कहती है, डॉट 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 डॉट, धोखा। रुद्राक्ष मुस्कुराकर उसके माथे को चूम लेता है और उसे सीने से लगा लेता है। डॉट डॉट डॉट, नीता उससे छूटने की कोशिश करती हुई कहती है, छोड़ो मिस्टर ओबोराया। लेकिन वो कहाँ रुद्राक्ष के बाहों से खुद को निकाल पाती, कहाँ रुद्राक्ष गठीला बदन का मालिक, कहाँ नित्या उसके आगे एक छोटी से बिल्ली। आगे कुछ कहती कि उससे पहले निताक्ष की आवाज आती है, मॉम, डैडा। रुद्राक्ष नित्या को यूं ही अपनी बाहों में लिए हो निताक्ष की तरफ अपनी एक बाहें फैला देता है और निताक्ष को अपनी एक तरफ सीने से लगा लेता है। इस समय वो अपने बेहतरीन पल जी रहा होता है, अपनी मोहब्बत और अपने बच्चे को बाहों में लेकर। नित्या के लिए भी ये पल चाहे कुछ समय के लिए ही सही जी लेना चाहती है, इसलिए वो भी इसी तरह रुद्राक्ष के बाहों में खुद को छोड़ी रखी हुई थी। दोनों ये सुकून और खुशी के पल बिना कुछ बोले महसूस कर रहे होते हैं। उन दोनों का ये पल रूहान, युवान और अनाया के मोबाइल में क्लिक हो जाता है और वो फिर उन्हें ऐसे छोड़ बाहर चले आते हैं। फिर निताक्ष उसके कंधे पर सर रखे हुए कहता है, डैडा अब आप हमारे साथ रहोगे ना? अब हम रोज साथ में खेलेंगे, घूमने जाएँगे है ना? आप हमारे साथ सोएँगे ना? अब आगे hibiscus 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 hibiscus. हाँ मेरा बच्चा, आपके डैडा आपके साथ रहेंगे। रुद्राक्ष की ये बात सुनते ही नित्या उससे अलग होकर देखने लगती है। क्या, ऐसे क्या देख रही हो? मैं तो अपने बच्चे के साथ रहने वाला हूँ। तुम देख लो, अब चलो मुझे और हमारे बेटे को भूख लगी है। क्यों निताक्ष? यस डैडा। रुद्राक्ष मुस्कुराते हुए उसे लेकर बाहर चला गया। नित्या को अकेले सोचने को छोड़ दिया। बाहर अनाया पूछती है, नित्या नहीं आई डिनर के लिए? रुद्राक्ष कहता है, मैं उसे लेकर आता हूँ। निताक्ष को कुर्सी पर बिठाकर वो अंदर आता है तो नित्या को उसी तरह खड़ा पाता है। वो उसके पास आता है। यहाँ क्यों खड़ी हो, चलो खाना खाते हैं। नित्या अपनी दांतों को पिसती हुई कहती है, क्यों कर रहे हो तुम ऐसे? क्या चाहते हो कि मैं मर जाऊं? कहती हुई अपने चेहरे पर हाथों को रख कर रोने लगती है। रुद्राक्ष गुस्से में दरवाजा पहले बंद करता है और उसके पास आकर उसकी हाथों को चेहरे हटाते हुए कहता है, क्या कहा तुमने अभी? उसी तरह नित्या भी कहती है कि तुम ये चाहते हो कि मैं मर जाऊं। विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह। रुद्राक्ष उसे अपनी तरफ खींचकर उसके होठों पर अपने होठों को रख देता है। डॉट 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 और उसे बहुत रूडली किश करने लगता है। नित्या हाथों से उसे मारती है लेकिन रुद्राक्ष उसके हाथों को पकड़ लेता है। डॉट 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 और उसे किश करते रहता है। दर्द के वजह से नित्या के आंखों से आंसू आने लगते हैं और उसकी सांसें उखड़ने लगती है। तब रुद्राक्ष उसे किश करना छोड़ देता है। फिर उसके जबरों को पकड़ते हुए कहता है, दर्द हुआ तुम्हें? नित्या के आंखों में आंसू देख उसे खुद तकलीफ होती है, लेकिन वो खुद को संभालते हुए अपनी बातों को फिर से कहता है, दर्द हुआ तुम्हें? इस तरह मुझे भी दर्द होता है जब तुम मरने की बात करती हो। उसके जबड़े को छोड़ हल्का धक्का देते हुए कहता है, मानता हूँ कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, चाहे जैसी भी परिस्थिति थी मुझे खुद से तुम्हें दूर नहीं करना था, लेकिन हो गई ना यार गलती मुझसे। फिर उसके कंधे को पकड़ते हुए कहता है, और क्या लड़का और लड़की लगा रखा है तुमने? मुझे इससे कोई मतलब नहीं कि कौन से लड़के किन लड़कियों के साथ मोहब्बत के नाम से टाइम पास करते हैं या सिर्फ जिस्म की चाहत करते हैं। मुझे खुद से मतलब है और मैं रुद्राक्ष ओबेरॉय ने कभी भी किसी लड़की के साथ कोई टाइम पास नहीं किया है। डॉट डॉट ना करूंगा। मैं खुद महिलाओं की इज्जत करता हूँ। मैंने पहली और आखिर मोहब्बत सिर्फ एक लड़की के साथ की, वो हो तुम। और मेरी मोहब्बत तुम्हारे लिए कभी जिस्मानी नहीं रही, वो तुम अच्छी तरह से जानती हो। उस दिन जो कुछ भी हुआ वो परिस्थिति के कारण हुई, लेकिन मेरे लिए वो पल कभी ना भूल पाने वाला लम्हा रहा है।
जिसमें मैंने अपनी मोहब्बत को जिया था और मुझे कोई अफसोस नहीं था ना होगा। और रही बात भाग जाने की तो उसके दो दिन बाद तुम्हें याद होगा ना कि मैंने एक स्कॉलरशिप वाली पेपर पर साइन करवाए थे। नित्या हाँ में सर को हिलाती है। फिर रुद्राक्ष कहता है कि dot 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 वो स्कॉलरशिप के पेपर नहीं थे नित्या, वो हमारी कोर्ट मैरिज के पेपर थे। क्योंकि उस दिन जो भी हुआ, मैं मानता हूँ, मेरी गलती थी। Dot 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 मर्यादा मैंने तोड़ी तो जवाबदेही भी मेरी थी। डॉट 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 और पूरे दिल से और खुशी से मैंने वो जवाबदेही ली। बस तुम्हें नहीं बताया, तुम नहीं मानती। पहले कहती परिवार को मनाओ फिर। लेकिन उस घटना के बाद मैं कोई रिस्क नहीं ले सकता था तुम्हें लेकर। बस एक सुरक्षा के नज़रिए से ये सब किया और सही वक्त का इंतज़ार करने की सोची। लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरी ज़िंदगी में अब सही समय कभी आएगा ही नहीं। मैं तुम्हें ढूँढने आया था नित्या, तुम्हारे घर तक गया था, लेकिन तुम्हारा कुछ भी पता नहीं चला मुझे। पिछले साल मैं जब बंगलौर गया तब मुझे तुम मॉल में दिखी। मैं चाहता तो तभी तुम्हारे सामने आ जाता, लेकिन मुझे मालूम था कि तुम मुझे देखते ही फिर कहीं चली जाओगी, इसलिए एक साल तुम्हारा इंतज़ार किया। निताक्ष के बारे में मुझे दो दिन पहले पता चला। अब तुम बताओ कि पत्नी के साथ दोबारा रहने में क्या गलत है? बोलो नीत, मैं जहाँ गलत था वहाँ की भरपाई कर रहा हूँ और तुम्हारी नाराज़गी और बातें सुन रहा हूँ, वरना तुम भी जानती हो रुद्राक्ष के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। नित्या कुछ नहीं बोली, उसे चुप देख रुद्राक्ष को बुरा लगता है लेकिन कुछ कहता नहीं। उसका हाथ पकड़ बाहर चला आता है। सभी एक साथ खाना खाते हैं। उसी बीच युवान कहता है कि भाई समीक्षा का फोन आया था। रुद्राक्ष हमम कहता है। फिर फोन उस पर आता है। ईशाया नाम दिख रहा होता है, जिस पर नजर नित्या की जाती है। नाम देख नित्या को अंदर से दर्द होता है और खाना से उठकर कहती है मेरा हो गया। कहती हुई प्लेट उठा लेती है। सभी का खाना हो चुका था तो अनाया और नित्या प्लेट उठाकर किचन में रख नित्या प्लेट उठाकर किचन में रख देती है। निताक्ष रुद्राक्ष की गोद में सो चुका था। फोन पिक करते हुए रुद्राक्ष बोलता है, हेलो मेरी जान, क्या हुआ? नित्या किचन में सब मेरी जान रुद्राक्ष के मुंह से सुनती है तो गुस्से में किचन से रूम की तरफ चली जाती है और जोर से दरवाजा बंद कर देती है। रुद्राक्ष बात करते हुए उसकी प्रतिक्रिया को देखकर मन में कहता है।
अब इसे क्या हो गया? इधर ईशाया कहती है, मामू, कब आओगे? बेटा मामू तो आज नहीं आएँगे, लेकिन आपके लिए एक सरप्राइज़ है तो मामू बहुत जल्दी आपके लिए सरप्राइज़ लेकर आएँगे। सच, मामू? हाँ, बिल्कुल सच। क्या सरप्राइज़ है मामू? ओ मेरी गुड़िया, अगर सरप्राइज़ बता ही दूँगा तो सरप्राइज़ कैसी रहेगी? ओह हाँ, सॉरी मामू, जल्दी आना, मैं आपको बहुत मिस कर रही हूँ। जल्दी आऊँगा बच्चा, बाय, गुड नाइट। रुद्राक्ष मुड़कर युवान से कहता है, सुबह मेरे कपड़े लेते आना, मैं यही रुक रहा हूँ। युवान कहता है, ठीक है भाई, और रूहान के साथ घर निकल जाता है। निताक्ष कमरे में आता है तो नित्या आँखें बंद की हुई थी। डॉट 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 रुद्राक्ष एक तरफ़ निताक्ष को सुलाकर वॉशरूम चला जाता है और फ्रेश होकर आता है। लाइट ऑफ़ करके नित्या के बगल में आकर लेट जाता है। नित्या जो सोने का नाटक कर रही थी, उठकर बोलती है, तुम मेरे बगल में क्या कर रहे हो? गए नहीं अपनी जान के पास जो तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। फ्लो फ्लो नित्या बोल जाती है। रुद्राक्ष उसकी बातें सुन तिरछा मुस्कराते हुए कहता है, यानी तुम्हें जलन हो रही है, और उसे अपनी गहरी नज़रों से देखता है। नित्या नज़रों को घुमाती हुई कहती है, मैं क्यों जलूगी? डॉट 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 तुम यहाँ हो इसलिए पूछ लिया। रुद्राक्ष उसे बाहों में लेकर अपने सीने पर सुला लेता है और खुद भी लेट जाता है। Dot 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 छोड़ो मुझे रुद्राक्ष, मैं तुम्हारे साथ नहीं सो सकती। नहीं बीबी, अब तुम मेरे साथ ही सोओगी। नित्या हिलती हुई उससे छूटने की कोशिश करती है। रुद्राक्ष उसे दोनों बाहों में भरे हुए कहता है, शांत हो जाओ, निताक्ष जाग जाएगा। नित्या ये सुनकर शांत होकर उसके सीने पर सर रख लेती है। उसे भी रुद्राक्ष की धड़कन सुनकर सुकून आ रहा होता है, लेकिन वो ये बात मानना नहीं चाहती थी। दिल के हाथों फिर से धोखा नहीं खाना चाहती थी, इसलिए एक बार फिर से उसी तरह उस पर लेटी हुई कहती है, तुम्हें जाना था। रुद्राक्ष सालों बाद उसके एहसास को महसूस करते हुए आँखें बंद किए होता है कि उसकी ये बात सुन कहता है, कहाँ जाना है मुझे, जिसे तुम अभी जान बुला रहे थे उसके पास। रुद्राक्ष उस पर दबाव बनाते हुए कहता है, पागल लड़की, आज भी आधी बात सुनकर रिएक्ट करने की आदत नहीं गई तुम्हारी। वो अगर मेरी जान है तो तुम्हारी भी जान होगी। जिस दिन तुम उससे मिलोगी, मुझे यकीन है तुम खुद ही उसे खुद से कभी अलग नहीं करोगी।
मैं क्यों मिलूँगी उससे, और मैं क्यों उसे अपनी जान बनाऊँगी? क्योंकि वो मेरी बड़ी बहन की बेटी है, और एक हादसे में दीदी और जीजू नहीं रहे। नित्या सर उठाकर कहती है, कैसे, ये ये कब हुआ? उसकी इस तरह की फिक्र देखकर रुद्राक्ष को एहसास होता है कि चाहे गलतफहमी कितनी बड़ी क्यों ना हो, सच्ची मोहब्बत को कम नहीं करती। उसके माथे को चूमते हुए कहता है, बाद में बताऊँगा, अब सो जाओ, कल ऑफिस भी जाना है, आज तो कोई काम किया नहीं। नित्या उसके सीने पर सर को रखे कहती है, मुझे मिलने है जान से। उसका नाम जान नहीं, इशाया है। जल्द ही मिलवाऊंगा, चलो सो जाओ बीबी, मुझे सालों बाद बहुत गहरी नींद आ रही है। आज अपनी जिंदगी को सालों बाद अपनी बाहों में लेकर सो रहा हूँ। और वो आंखें बंद कर लेता है। नित्या भी उसके सीने पर ही आंखें बंद कर लेती है। कुछ देर बाद दोनों एक दूसरे के बाहों में सो जाते हैं। निताक्ष कमरे में आता है तो नित्या आंखें बंद की हुई थी। डॉट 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 रुद्राक्ष एक तरफ निताक्ष को सुलाकर वॉशरूम चला जाता है और फ्रेश होकर आता है। लाइट ऑफ करके नित्या के बगल में आकर लेट जाता है। नित्या जो सोने का नाटक कर रही थी, उठकर बोलती है, तुम मेरे बगल में क्या कर रहे हो? गए नहीं अपनी जान के पास जो तुम्हारा इंतजार कर रही थी। फ्लो फ्लो नित्या बोल जाती है। रुद्राक्ष उसकी बातें सुन तिरछा मुस्कराते हुए कहता है, यानी तुम्हें जलन हो रही है, और उसे अपनी गहरी नजरों से देखता है। नित्या नजरों को घुमाती हुई कहती है, मैं क्यों जलूगी? डॉट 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 तुम यहाँ हो इसलिए पूछ लिया। रुद्राक्ष उसे बाहों में लेकर अपने सीने पर सुला लेता है और खुद भी लेट जाता है। Dot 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 छोड़ो मुझे रुद्राक्ष, मैं तुम्हारे साथ नहीं सो सकती। नहीं बीबी, अब तुम मेरे साथ ही सोओगी। नित्या हिलती हुई उससे छूटने की कोशिश करती है। रुद्राक्ष उसे दोनों बाहों में भरे हुए कहता है, शांत हो जाओ, निताक्ष जाग जाएगा। नित्या ये सुनकर शांत होकर उसके सीने पर सर रख लेती है। उसे भी रुद्राक्ष की धड़कन सुनकर सुकून आ रहा होता है, लेकिन वो ये बात मानना नहीं चाहती थी। दिल के हाथों फिर से धोखा नहीं खाना चाहती थी, इसलिए एक बार फिर से उसी तरह उस पर लेटी हुई कहती है, तुम्हें जाना था। रुद्राक्ष सालों बाद उसके एहसास को महसूस करते हुए आंखें बंद किए होता है कि उसकी ये बात सुन कहता है, कहाँ जाना है मुझे, जिसे तुम अभी जान बुला रहे थे उसके पास। रुद्राक्ष उस पर दबाव बनाते हुए कहता है, पागल लड़की, आज भी आधी बात सुनकर रिएक्ट करने की आदत नहीं गई तुम्हारी। वो अगर मेरी जान है तो तुम्हारी भी जान होगी। जिस दिन तुम उससे मिलोगी, मुझे यकीन है तुम खुद ही उसे खुद से कभी अलग नहीं करोगी।
मैं क्यों मिलूँगी उससे, और मैं क्यों उसे अपनी जान बनाऊँगी? क्योंकि वो मेरी बड़ी बहन की बेटी है, और एक हादसे में दीदी और जीजू नहीं रहे। नित्या सर उठाकर कहती है, कैसे, ये ये कब हुआ? उसकी इस तरह की फिक्र देखकर रुद्राक्ष को एहसास होता है कि चाहे गलतफहमी कितनी बड़ी क्यों ना हो, सच्ची मोहब्बत को कम नहीं करती। उसके माथे को चूमते हुए कहता है, बाद में बताऊंगा, अब सो जाओ, कल ऑफिस भी जाना है, आज तो कोई काम किया नहीं। नित्या उसके सीने पर सर को रखे कहती है, मुझे मिलने है जान से। उसका नाम जान नहीं, इशाया है। जल्द ही मिलवाऊंगा, चलो सो जाओ बीबी, मुझे सालों बाद बहुत गहरी नींद आ रही है। आज अपनी जिंदगी को सालों बाद अपनी बाहों में लेकर सो रहा हूँ। और वो आंखें बंद कर लेता है। नित्या भी उसके सीने पर ही आंखें बंद कर लेती है। कुछ देर बाद दोनों एक दूसरे के बाहों में सो जाते हैं। अब आगे hibiscus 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 hibiscus. सुबह खुद को रुद्राक्ष की बाहों में देख नित्या खुद को आराम से उसकी बाहों से निकालकर सोते हुए रुद्राक्ष को देखती है। फिर कुछ देर बाद वो वॉशरूम चली जाती है। वॉशरूम से निकलने के बाद उसकी नजर रुद्राक्ष और निताक्ष पर जाती। दोनों एक दूसरे को पकड़े हुए सोए हुए थे। नित्या मुस्कुराकर उन दोनों की इस तरह से एक तस्वीर लेती हुई बाहर निकल जाती है। अनाया उसके पास आती हुई कहती है, गुड मॉर्निंग। नित्या मुस्कान लिए कहती है, गुड मॉर्निंग। क्या बात है, बहुत मुस्करा रही हो? ऐसा कुछ नहीं अनाया, बस निताक्ष को लेकर खुश हूँ। क्या तुम कभी रुद्राक्ष को? शायद कभी नहीं। अच्छा छोड़, मैंने नाश्ता बना दिया है, तू तैयार हो जा, मैं जरा निताक्ष को देखूं। ठीक है, अनाया कहती हुई नित्या को जाते देखती है और मन में कहती है, ये ईगो की दीवार हर रिश्ते को कमजोर कर देती है, पता नहीं लोग कब समझेंगे कि रिश्ता ईगो से बनता नहीं, टूट जाता है। नित्या कमरे में अब भी दोनों बाप बेटे को सोया हुआ देख खुद में कहती है, डॉट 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 डॉट, देखो तो अपनी तरह मेरे बेटे को भी बिगाड़ बैठे हैं। फिर धीरे से उनके पास आकर निताक्ष के ऊपर से रुद्राक्ष के हाथों को हटाती है, फिर निताक्ष के हाथों को हटाकर अलग करती है। Dot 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 dot, mom, Nini आ रही है, रुद्राक्ष की नींद खुल ना जाए। डॉट डॉट डॉट, इसलिए नित्या चुप रहती हुई आराम से उसे उठाने के लिए डॉट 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 रुद्राक्ष के ऊपर झुक जाती है कि तभी रुद्राक्ष उसकी कमर पकड़कर खुद के ऊपर ले लेता है।
डॉट डॉट डॉट, और उसका चेहरा नित्या के सीने में छिप जाता है। नित्या की धड़कन तेज हो जाती है, जिसका एहसास करते ही। Dot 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 dot, रुद्राक्ष उसके सीने से अपने चेहरे को हटाकर कहता है। डॉट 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 डॉट, क्या बात जान, आज भी मेरी करीबी तुम्हारी धड़कन को तेज धड़कने पर मजबूर कर देती है। नित्या को अपनी चोरी पकड़े होना का जब एहसास होता है। डॉट डॉट तो वो गुस्से में रुद्राक्ष के गालों पर ज़ोर से काट लेती है। डॉट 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 डॉट, जिससे रुद्राक्ष की पकड़ उस पर से ढीली हो जाती है। डॉट डॉट डॉट, और ज़ोर से चीखता है। आह, पागल लड़की, ये क्या किया तुमने? रुद्राक्ष को इस तरह से चीखता सुन, निताक्ष की आँखें खुल जाती है। डॉट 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 डॉट, और वो कहता है, क्या हुआ डैडा, आप चीख क्यों रहे हैं? मेरी डर के मारे आँखें खुल गई। रुद्राक्ष उसको प्यार से अपनी बाहों में लेकर कहता है, सॉरी बच्चा, एक नागिन ने काट लिया था मुझे। नित्या अपने लिए नागिन सुनती ही गुस्से में कहती है, नागिन डसती है, काटती नहीं। रुद्राक्ष उसकी तरफ़ मुस्कुराते हुए कहता है, काश वो मुझे डस लेती लेकिन काटा क्यों? नित्या निताक्ष से कहती है, चलो बच्चे बाहर चलो, जल्दी से, सरोज नानी आपको तैयार कर देगी। ओके मॉम, उसके जाते ही नित्या अपनी हाथों को बांधकर थोड़ी झुक जाती है। डॉट डॉट डॉट, और कहती है, ख्वाब देख रहे थे, उस ख्वाब को तोड़ दिया मैंने और क्या किया। और नागिन डसे या काटे, दोनों परिस्थिति में इंसान मर जाता है। रुद्राक्ष उसकी बात सुन थोड़ा ऊपर खुद को उठा लेता है और नित्या का हाथों खींच लेता है। डॉट डॉट डॉट, नित्या सीधे रुद्राक्ष के सीने पर गिरती है। सब तक वो कुछ समझती और बोलती। डॉट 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 डॉट, रुद्राक्ष उसको पलटकर अपने नीचे कर लेता है। डॉट, और उसकी आँखों में देखने लगता है। अभी दोनों का चेहरा एक दूसरे के बिल्कुल करीब था, इतना कि दोनों की नाक आपस में मिल रही होती है। रुद्राक्ष उसकी आँखों में देखते हुए कहता है, नागिन काटे या डसे, लिपटी हमेशा चंदन से ही रहती है। कहते हुए उसके होठों को पूरी तरह से पैसेंटली चूमने लगता है। दस मिनट के किश करने के बाद वो नित्या को छोड़ देता है, क्योंकि नित्या उसे रिस्पांस नहीं कर रही होती है। फिर उसके माथे को चूमते हुए कहता है, आई लव you नीत। उठकर सीधे वॉशरूम चला जाता है। उसके जाते ही नित्या खुद से कहती है, डॉट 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 डॉट, तुम्हारी आँखें आज भी उसी तरह मुझे देखती है जैसे पहले देखा करती थी।
डॉट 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 डॉट, फिर ऐसे क्या था जो तुमने मेरे साथ किया? नहीं। डॉट डॉट, नहीं। नित्या फिर से तू इस इंसान से धोखा नहीं खा सकती। सब झूठ है। तभी एक आवाज़ सुन वो अपनी सोच से बाहर आती है। रुद्राक्ष वॉशरूम से उसे आवाज़ देता हुआ कहता है कि डॉट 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 डॉट, नीत मेरे कपड़े युवान लेकर आया होगा। प्लीज़ उसे रूम में रख दो। नित्या मुँह बनाती हुई खुद से कहती है, नीत मेरे कपड़े रख दो। हूँ, मुझे तो इसने अपना ना जाने क्या समझ लिया है। कुछ आगे बोलती कि फिर से रुद्राक्ष की आवाज़ आती है, अगर मेरी नकल उतार ली हो तो बीबी, जाओ मेरे कपड़े ले आओ। नित्या खुद में, ये ये, कैसे, जाओ ना जान, बाद में सोचना, क्यों और कैसे। नित्या घूरती हुई बाथरूम के दरवाजे को देखती है और कुड़ती हुई कमरे से बाहर निकल जाती है। बाहर युवान एक ट्राली बैग लिए खड़ा होता है, जिसे देख नित्या कहती है, क्या है ये? युवान कहता है, भाभी कपड़े पहले रख देता हूँ, बाकी सब कुछ आप भाई से पूछ लेना। नित्या कुछ बोलती कि उससे पहले युवान उसके रूम में कपड़े लेकर चला जाता है। अनाया, सरोज आंटी के, जो निताक्ष को नाश्ता करवा रही होती है, नित्या के चेहरे का एक्सप्रेशन देखकर मुस्कुरा रही होती है और छिपकर उसकी एक तस्वीर खींच लेती है। नित्या अब भी हैरान सी थी कि तब तक रुद्राक्ष ब्लैक रंग के कोट और व्हाइट शर्ट पहने ऑफ़िस के लिए तैयार होकर उसके बगल में खड़ा हो गया और आराम से बोला कि तुम इतनी हैरान परेशान क्यों हो? नित्या भी उसी अवस्था में बोल गई कि एक दिन पहले तक मैं नित्या थी, अब भाभी और बीबी, ये सब कैसे? रुद्राक्ष मुस्कुराते हुए उसके कंधे पर अपने दोनों हाथ रख देता है। तब नित्या होश में आती है और पीछे मुड़कर देखती है। रुद्राक्ष को इस तरह से खुद के पास खड़ा देख जल्दी उससे दूर हो जाती है।